क्वेश्चन मेरा एक ये था छोटा सा कि ये आपने एक इंटेलेक्चुअल ग्रोथ की बात की है, कोई ऐसा आसान तरीका बताएं कि जिसको हम बड़ी ही आसानी से अडॉप्ट करके हम अपनी इंटेलेक्चुअल ग्रोथ कर सकें ऑन डेली बेसिस।
हम्म। बिल्कुल सही है। देखें, उसके लिए हमें ना थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि हमारा जो intellect है वो काम कैसे करता है। बुनियादी तौर पर हमारा जो intellect है ना सर, वो अगर हम साइंस के स्टूडेंट हैं तो सवाए इलेक्ट्रिकल करंट्स के और कुछ भी नहीं है। एक सेल है, उसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट बन रहा है और वो करंट, करंट जो है वो फिर और करे। अच्छा, वो जो करंट है ना, उनके जो सर्किट्स बने हैं उनका एक पैटर्न बन जाता है, और जो एक पैटर्न बनता है ना वो एक मेमोरी है, और वो जो मेमोरी की कॉम्बिनेशन है वो हमारी आदत है। आप इमेजिन करें कि छोटे से खोपड़ी के अंदर, और उसके अंदर भी एक आधा पोर्शन है प्री फ्रंटल गायरस, सारा नहीं, उसके अंदर अल्लाह पाक ने क्या ज़बरदस्त निज़ाम रखा हुआ है कि बचपन में आपके दादा ने आपके माथे पे बोसा दिया था और वो मेमोरी का सर्किट आपके दिमाग में मौजूद है अभी तक। <laughs> वो भी सर्किट मौजूद है। अच्छा, ये जितने सर्किट बने हुए हैं ना सारे सर, ये सर्किट, इनका पैटर्न तकरीबन सात साल की उम्र में मुकम्मल हो जाता है। ये बड़ी तकलीफ देह बात है। और 95% ऑफ द टाइम हम अपने मरते तक, बूढ़े होने तक उस बने हुए पैटर्न्स के ऊपर काम करते हैं। और ये एक तरह से अल्लाह की तरफ से नेमत भी है, क्योंकि जब आपने मुझसे बात की ना सर कोई, तो मैंने अपने उन बने हुए पैटर्न्स की बुनियाद से आपको जवाब दिया, तो मेरी एनर्जी नहीं इतनी खर्च हुई। और अगर मैं फ़र्ज़ करें ठीक हूँ, मेरा थॉट प्रोसेस ठीक है, तो मैंने मोस्ट ऑफ द टाइम आपको सही जवाब ही दिया होगा, ठीक है। लेकिन मैं अगर एक नफरत वाले मिजाज का बना हुआ हूं तो वो उसी तरह का पैटर्न बोलेगा, मोहब्बत वाला पैटर्न बोलेगा। ये अगर ऐसा होता कि हर केस को दोबारा से स्टडी करके मुझे जवाब देना पड़ता तो हमारे दिमाग की एनर्जी कंज्यूम हो जाती। तो अल्लाह ने एक तरह करम किया है कि 95% टाइम हम बिहेव ही अपनी हैबिट्स की बुनियाद पे करते हैं। अच्छा, अब वो जो हैबिट बनी हुई है, अगर तो वो ठीक बनी हुई है फिर तो ठीक बनी हुई है, लेकिन अगर वो ठीक नहीं बनी हुई, उसको हम ग्रो करना चाहते हैं, तो उसका सिर्फ अल्लाह ने एक छोटी सी विंडो रखी हुई है कि 5% of the time we can actually work without this habit brain. इस ब्रेन को कहते हैं हैबिट ब्रेन और दूसरे ब्रेन को कहते हैं कॉन्शियस ब्रेन। कॉन्शियस ब्रेन तब काम करता है जब हम पास्ट से कोई इंफॉर्मेशन नहीं ले रहे होते और फ्यूचर की इमेजिनेशन की तरफ नहीं जा रहे होते, हम प्रेजेंट डाटा के ऊपर फैसला कर रहे होते हैं।
और प्रेजेंट डाटा के ऊपर फैसला करने के लिए जो चीज़ चाहिए होती है उसे हम कहते हैं concentration. अगर आप अपनी intellect को ग्रो करना चाहते हैं तो आपको एक चीज़ प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और उसका नाम है concentration. जब आप गाड़ी, जिसको हम कहते हैं एक शऊरी awareness, जिसको awareness आप कहें, जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं ना, तो बेसिकली आप अपनी हैबिट ब्रेन पे गाड़ी चला रहे हैं। आप साथ जो है ना मोबाइल भी सुन रहे हैं, गाना भी सुन रहे हैं, सिगरेट अगर कोई सिगरेट भी पी रहे हैं, और साथ जो है ना आप गियर भी लगा रहे हैं। आप अचानक ब्रेक लगी तो आपको पता भी नहीं चला, आपने ब्रेक भी लगा ली, इंडिकेटर भी दे दिया, आगे चले गए। वो हैबिट ब्रेन पे कर रहे हैं। अच्छा, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आपको एक मश्क करनी पड़ेगी। उस मश्क का नाम है concentration. उसका मतलब है कि जब मैं चाय पी रहा हूँ तो मेरी ज़िंदगी का सिर्फ एक मकसद है कि ये मैंने चाय पी, इस गर्म को मैंने महसूस किया, ये मेरे गले से होके गई और ये मैंने महसूस किया। अच्छा, आप इस तरह से एक सिप लें तो इमीडिएटली आपका पास्ट से आप डिस्कनेक्ट हो जाएंगे और फ्यूचर से आप डिस्कनेक्ट हो जाएंगे और आप इस प्रेजेंट के अंदर आ जाएंगे।
प्रेजेंट
अक्सर ये लोग सवाल पूछते हैं कि जी प्रेजेंट मोमेंट में आने का तरीका क्या है। प्रेजेंट मोमेंट के ये है, आप मेरे हाथ को देखिएगा प्लीज़, पूरी तवज्जो से मेरे हाथ को देखिएगा, बस सिर्फ मेरे हाथ को देखिएगा, आप सिर्फ मेरे हाथ को देखिएगा। अब मैं अपने हाथ को ना एकदम पीछे ले जाऊंगा, लेकिन आपसे गुजारिश होगी कि आप मेरे हाथ को देखते रहिएगा, जहां मेरा हाथ था ना उस जगह को देखते रहिएगा, और मेरे हाथ नजर ना भी आए तब भी आपने हाथ को देखते रहना है। आपने ये जो एक्सरसाइज की है, इस दौरान में आपको कोई ख्याल आया था? कोई माजी का ख्याल आया था? कोई फ्यूचर का ख्याल आया था? आपको याद था कि आप किसी के हस्बैंड हैं? आपको ख्याल आया था कि आपका बेटा है कोई? क्यों भला? You are concentrating. हम, आप यकीन कीजिए, हम अपनी ज़िंदगी का almost hundred percent time without concentration गुजार रहे होते हैं। जब हम नहा रहे होते हैं ना तो हमें याद हो रहा है कि दफ्तर में यार क्या हो रहा है, ठीक है। जब हम खाना खा रहे होते हैं हमें याद हो रहा है आज बीवी से मेरी क्या लड़ाई करनी है, अब ये पैसे मांगेगी, इसको कहाँ से देने हैं। तो अब हम अच्छा, अब आप ये देखिए, आप प्रेजेंट मोमेंट में मौजूद ही नहीं है।
नमाज में ख़ास तौर पे।
नमाज में तो सारा पूरे हिसाब किताब हो जाते हैं। तो ये ये आपने जो बड़ा अच्छा किया सवाल किया, ये मैं आजकल कोशिश कर रहा हूँ इसकी कि उसमें हंड्रेड परसेंट concentration अगर हम आ जाए ना तो हम तो वलीउल्लाह बन जाएंगे। वो इसलिए कि हम उस वक्त अपने पास्ट की बुनियाद पर तो करें, ये मुमकिन नहीं है। इसका मैं एक प्रैक्टिकल तरीका बताता हूँ। आप शादीशुदा हैं सारे, और बच्चे आपके कितने हैं?
दो बच्चे।
आप एक फैसला करें, मैं आपके ये कुछ और भी आप कर सकते हैं, मैं से मिसाल के तौर आपकी इजाज़त से, कि जब आपकी बेगम आपसे बात करेंगी ना, आप उस बात में अनडिवाइडेड concentration से उनकी बात सुनेंगे।
चाहे वो फजूल बात है, चाहे कोई भी बात है, टू स्टार्ट विद। लिहाजा आप घर आए, बेगम, आपने एकदम मोबाइल रख दिया, हाँ क्या बात कर रही है, वो बात करिए आज फुल concentration से, चाहे वो बात फजूल है, चाहे वो गैर ज़रूरी है, चाहे वो आपको समझ आ रही है, चाहे उसकी, आप आप एक शख्स से ये शुरू करें। मे बी आप कहें कि दफ्तर में मेरा जो बॉस है ना, मैं अपने बॉस के साथ जो बात करूंगा तो उसको मैं अनडिवाइडेड concentration के साथ बात करूंगा। आप एक दफ़ा मश्क करें, ये मश्क आप करते जाएंगे, कुछ अरसे बाद आप देखेंगे कि आप तकरीबन हर काम में आपकी concentration डेवलप होनी शुरू हो जाएगी। ये बच्चे मेरे साथ सर्जरी कराते हैं ना, तो इनको मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई जिस वक्त ऑपरेशन कर रहे हैं ना और अचानक आपने एक टांका लगाना है, इस वक्त आपकी ज़िंदगी का सिर्फ एक मकसद है, आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं, आपने ये स्टिच लगाना है, स्टिच लगा दिया आपने, अब आपने इसको काटना है। आपकी ज़िंदगी का सिर्फ एक मकसद है, आपने स्टिच काटना है। इस वक्त मेरी ज़िंदगी का सिर्फ एक मकसद है कि इस चाय के इस घूंट से मैंने मज़ा लेना है। आ, मज़ा आ गया। इस तरह से हम चाय नहीं पीते, इस तरह से हम नहाते नहीं हैं, <laughs> इस तरीके से हम कपड़े नहीं पहनते, इस तरीके से अपनी बीवी से बात नहीं करते, इस तरीके से अपने बच्चों से बात नहीं करते, इसी तरीके से हम अपने काम से बात नहीं करते। तो intellect के ग्रो करने का सर तरीका एक तो है ना बिल्डिंग ऑफ नॉलेज, कि जी किताबें पढ़नी चाहिए, किताब पढ़ना चाहिए, तो रोज़ाना टाइम निकालना चाहिए। मैं इस पर नहीं जाता, पता नहीं कई लोग किताबें ना पढ़ के भी intellect को ग्रो कर सकते हैं। आप कंसंट्रेट करने की मश्क करनी शुरू कर दें और टू स्टार्ट विद ये करें, एक शख्स ढूंढ लें जो आपकी ज़िंदगी में one of the important person in your life. आपने कहा जी यार ये जो भी बात करेगा ना, इसकी बात को मैंने इसे तवज्जो से सुनना है, अनडिवाइडेड अटेंशन से। और आप ये मश्क करके देखें, मैं ज़ाती तौर पे कर रहा हूँ इसके लिए कोई मश्क, आप देखिएगा कुछ अरसे के बाद आपके रिलेशनशिप्स कितने स्ट्रांग होते हैं और आपका दिमाग कितना शार्प होता है, आपकी ऑब्जर्व ऐसी ऐसी चीज़ें आपको नज़र आनी शुरू हो जाएंगी जो कि मौजूद थी, आपने कभी नहीं देखी। आप में से कितने लोग शादीशुदा हैं? आपको अपनी बेगम की आंखों का रंग पता है?
गुस्से वाला।
नहीं, रंग रंग किस रंग का है? ब्राउन, एग्जैक्ट रंग याद है? देखा नहीं ना सर, देखा नहीं है, देखा नहीं है, देखा नहीं है ना सर। इसी तरीके से आपको आप बहुत सी चीज़ें आप देखेंगे कि आंखें होने के बावजूद हमने नहीं देखी हुई। तो ये है मेरे ख्याल में intellect को ग्रो करने का जो की पॉइंट है ना सर, इस पर हम लंबी बात कर सकते हैं, किताबें पढ़नी चाहिए ये, मगर वो ऐसे हवा में करने वाली बातें। लर्न टू कॉन्सेंट्रेट, ये
एक प्रैक्टिस मैंने भी की थी, वो इनडायरेक्टली आपकी बात को ही कंटिन्यू करती है कि अपनी ऑब्जर्वेशन को इंक्रीज करना। अगर अपनी हाँ focusing.
which is focus actually, which is focus, हाँ विच इज़ फोकस। और आप देखिए ना, ये मैं मुख्तलिफ इस पर बड़ा मैं गौर किया, एक आदमी है जे कृष्णा मूर्ति, एक दफ़ा बड़ा एक, एक ज़माने में बड़ा ना फैशन था जे कृष्णा मूर्ति को पढ़ना।
तो उन उनसे किसी ने सवाल पूछा, ये बताएं कि जब मेरा दिमाग हर वक्त चैटर करता रहता है, मतलब मैं बात दिमाग हर वक्त, दिमाग में हर वक्त, आपने कभी पता महसूस किया होगा कि यार मैं चाहता हूँ ख्यालात ना आए दिमाग में, ख्यालात ही आई जा रहे हैं, ख्यालात ही आई जा रहे हैं। तो उसके ना मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ, उसने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की, उसने कहा just give an intense focus on it, it will disappear. किसी चीज़ पर आप कंसंट्रेट करें एकदम, तो वो गायब हो जाएगी। ठीक है।